Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम consumer protection act में Responsibilities of consumer को पढ़ने जा रहे हैं। कल हमने अपने consumer protection act में rights of consumer को पढ़ा था। तो आइए देखते हैं कि कौन-कौन सी Responsibilities होती हैं consumer की। तो कल आप सबने जो पढ़ा है वो consumer के राइट्स थे। अब consumer की Responsibilities क्या है वो भी देख लेते हैं जल्दी से, फिर हमारा consumer protection act का टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। आइए देखते हैं क्या-क्या Responsibilities होती हैं consumer की। They should be aware of their right under the Consumer Protection Act and should practice the same in case of need. तो consumer को अपने राइट पता होना चाहिए प्रॉपरली और अवेयरनेस होनी चाहिए, और अगर ज़रूरत पड़े तो राइट प्रैक्टिसेस भी करनी चाहिए। They should be well aware of the product they are buying, should act as a continuous consumer while purchasing the product. उनको प्रॉपर अवेयरनेस होनी चाहिए कि वो कहाँ से क्या प्रोडक्ट खरीद रहे हैं। Should, should act as a continuous consumer while purchasing the product. ऐसे आंख बंद करके कुछ भी नहीं खरीद लेना चाहिए, आपको बहुत अवेयर होकर के बहुत कॉन्शियसली सामान खरीदना चाहिए कि आप क्या खरीद रहे हो, कहाँ से खरीद रहे हो, सामान कैसा है, क्वालिटी कैसी है। तो अपने राइट्स पता होने चाहिए और बहुत अवेयर होना चाहिए सामान खरीदते समय। Next responsibility, if in case a product is found of anything false और not satisfactory, a complaint should be filed. अगर consumer को पता चल रहा है कि जो प्रोडक्ट वो खरीद रहा है वो फॉल्स है, सेटिस्फैक्ट्री नहीं है, कोई गलत क्लेम किया जा रहा है, कोई गलत चीज़ दी जा रही है, तो उसके खिलाफ कंप्लेंट करनी चाहिए। The consumer should ask for a cash memo while making a purchase. जब भी consumer जो है वो कोई भी चीज़ खरीदे तो उसे एक कैश मेमो की रसीद ले लेनी चाहिए। रिकॉर्ड रहता है कि आपने ये सामान, ये चीज़ खरीदी है, और बाद में जो सेलर होता है वो आपको रिफ्यूज़ ना करे, कि वो ये ना कहे कि ये चीज़ हमसे नहीं खरीदी गई है। तो एक प्रॉपर रिटर्न कैश मेमो आपके पास होना चाहिए। एक customer should check for the standard marks that have been introduced for the authenticity of the quality of the product like ISI और hallmark etcetera. तो स्टैंडर्ड मार्क भी देख लेना चाहिए कि प्रोडक्ट ऑथेंटिक है या नहीं है। गवर्नमेंट ने कुछ ऐसी बॉडीज़ हैं जो रेगुलेट करती हैं कि कौन से प्रोडक्ट वो अप्रोच करती हैं, अप्रूव करती हैं और कौन से नहीं करती हैं। हॉलमार्क हो गया, आईएसआई मार्क हो गया, एफएसएसएआई मार्क हो गया, ये सब मार्क्स जो है आपको देख लेने चाहिए कोई भी प्रोडक्ट खरीदते समय कि प्रोडक्ट पर है या नहीं है। तो ये Responsibilities है consumer की। अब जल्दी से Redressal थ्री टायर सिस्टम देख लेते हैं अंडर consumer act.
बेसिकली आपके साथ यदि कोई दिक्कत हो रही है तो आप किस तरह से अपनी जस्टिस सीक करोगे? तो सबसे पहले आता है डिस्ट्रिक्ट फॉर्म। तो ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पर सेट किया जाता है, तो आप डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ही सीक करते हो। तो बेसिकली जब आप भी आपको दिक्कत होगी तो आप डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ही अप्रोच करोगे। डिस्ट्रिक्ट फॉर्म में एक प्रेसिडेंट होता है जिसमें दो मेंबर होते हैं और उसमें से एक जो है वुमेन मेंबर होती है जिसे स्टेट गवर्नमेंट अपॉइंटमेंट अपॉइंट करता है। और डिस्ट्रिक्ट फोरम में ये होता है कि complaining party should not make a complaint more than twenty lakh. यहाँ बीस लाख से ऊपर की कंप्लेंट नहीं जाती है। And once the complaint
Is failed, the goods are sent for testing and if they found defective, the accused party should compensate.
एक बार आपने जो भी कंप्लेंट कर दी तो उस प्रोडक्ट को लेकर के कंप्लेंट, जिस भी प्रोडक्ट को लेकर आपने कंप्लेंट करी है वो प्रोडक्ट भेजे जाते हैं, उनका टेस्ट कराया जाता है और अगर वो प्रोडक्ट डिफेक्टिव निकलता है तो एक्यूज्ड पार्टी जो है उसे कंपनसेट करना पड़ता है, मतलब जिसके खिलाफ कंप्लेंट फाइल की गई थी उसको आपका पैसा देना होगा और सारी भरपाई जो है करनी पड़ेगी। If the party is dis, uh, dissatisfied, can make an appeal with state commission within 30 days. आप डिस्ट्रिक्ट फॉर्म के जजमेंट से सेटिस्फाइड नहीं हो तो आपको लग रहा है कि आपके साथ अनफेयर जजमेंट हुआ है, सही नहीं हुआ है, तो आप नेक्स्ट लेवल पर भी जा सकते हो विद इन स्टेट कमीशन और थर्टी डेज में अपनी फाइल करवा सकते हो। नेक्स्ट टायर यही है स्टेट कमीशन, तो यहाँ पर भी मिनिमम बीस लाख की कंप्लेंट की जाती है और एक करोड़ से ऊपर की कंप्लेंट नहीं होनी चाहिए। तो जिसे भी सामान की आपने कंप्लेंट की है उसे भेजा जाएगा, उसकी जांच होएगी, उसे चेक, चेक किया जाएगा और अगर वो डिफेक्टिव निकलता है तो आपका या तो रिप्लेस रिप्लेस करके दिया जाएगा या फिर आपको जो जो है कंपनसेट या फिर भरपाई करके वो देना पड़ेगा। यहाँ पर भी वही होता है, यदि आप स्टेट कमीशन की जजमेंट से सेटिस्फाइड नहीं है तो आपको नेक्स्ट लेवल पर की फाइल पर दर्ज करवाना होगा, जो कि आपकी नेशनल लेवल की होती है, नेशनल लेवल कमीशन, उसमें आपको दर्ज करवाना पड़ता है। नेशनल लेवल कमीशन में भी आपको विद इन थर्टी डेज ही अपनी फाइल को दर्ज करवाना होता है। नेशनल कमीशन में चार मेंबर होते हैं। The complaint must exceed an amount of one crore. National commission में वो कंप्लेंट की जाती है जो एक करोड़ से ऊपर की या एक करोड़ तक की होती है। The goods are sent for testing an amount testing and if found defective are asked for replacement और कंपनसेशन। इसमें भी वही चीज़ फॉलो हो रही है, इसमें भी सामान को टेस्टिंग के लिए भेजा जाता है, तो अगर सामान डिफेक्टिव निकलता है, ख़राब निकलता है, तो उन्हें उसकी भरपाई करनी होती है और कंपनसेशन देनी पड़ती है। तो ये था आपका three tier redressal system according to consumer protection act 1986। Thank you so much everyone for watching the video. I hope आपको ये वीडियो क्लियर हो गया होगा। There are any doubt let me know in their comment section. I try to solve their doubts. And कोई भी वीडियो अगर आपको बनवानी है स्टडी टॉपिक पर तो आप वो भी वो भी बता देना, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। So thank you so much for watching this video.